हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी लोगों का SUFAL HOMES के इस मंच पर। और जैसा कि आप सभी जानते हैं, SSC CHSL का आपका एग्जाम जो है वो शुरू हो गया है। आज उसका पहला पेपर था और जैसा बताया जा रहा है कि पेपर बहुत ही ईजी लेवल आ रहा है, मॉडरेट भी नहीं, ईजी लेवल है, चाहे वो मैथ हो, चाहे इंग्लिश हो, चाहे जीएस हो, चाहे वो रीजनिंग हो। और जीएस में कैसे आप सभी जान, और ये भी ध्यान रखिएगा, जो लोग प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस लगा रहे हैं या याद कर रहे हैं, उनके लिए बहुत ही अच्छा अपॉर्चुनिटी है इसको क्रैक करने के लिए, ठीक है। तो यहाँ ध्यान रखिएगा आप लोग को, ये जो जीएस है इसमें भी जो रजिया सुल्तान है ना, इल्तुतमिश की बेटी जो है, उनका कार्यकाल ही पूछा गया था, इसके बारे में हमने चर्चा की थी पिछले सेशन में। तो ये ध्यान रखिएगा, ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन ज़्यादा ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो उसको लेके चलिए। ये आपका आज हंड्रेड क्वेश्चन कवर किया जाएगा, इसमें कितना हंड्रेड क्वेश्चन कवर किया जाएगा। तो चलिए आज पहले क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं। मार्च 2019 में भारत ने विकास भागीदारी कार्यक्रम के तहत नेपाल में एक शैक्षिक परिसर के निर्माण के लिए आ, कितने नेपाली रुपए का वित्तीय अनुदान प्रदान किया? 2019 का क्वेश्चन है तो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है नहीं इसकी, लेकिन ध्यान रखिएगा 35.5 मिलियन का। निम्नलिखित में से कौन से विकल्प को अल्प कार्बन युक्त यौगिकों के रूप में वर्गीकृत किया जा सकता है, ना कि कार्बनिक के रूप में? कौन से विकल्प को अल्प कार्बन युक्त यौगिकों के रूप में वर्गीकृत किया जा सकता है, ना कि कार्बनिक के रूप में? तो ध्यान रखिएगा कौन है, यह है साइनाइड्स। क्या है? साइनाइड्स। ये एक रासायनिक यौगिक है और इसमें आ, समूह में जो है सी बराबर एन, ठीक है, साइनो समूह के रूप में भी इसे जाना जाता है, ये चीज़ ध्यान रखिएगा। चलिए, भारत के राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति की मृत्यु की स्थिति में भारत के रूप में कौन कार्य करेगा? बहुत ही फेमस सवाल है, फटाफट इसका आंसर करिए। चयनित उम्मीदवार या भारत के प्रधानमंत्री या मुख्य न्यायाधीश या अटॉर्नी जनरल। बिल्कुल सही, भारत के जो मुख्य न्यायाधीश चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया जो हैं वो राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति की अनुपस्थिति में कार्यभार को संभालेंगे, ठीक है। और ये राष्ट्रपति अधिनियम 1969 के अनुसार ही ये चुना जाएगा। मार्च 2019 में भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान मद्रास के शोधकर्ताओं और ESPN Cricinfo विशेषज्ञों द्वारा किस खेल का विश्लेषण करने के लिए एक नई मैट्रिक्स सुपर स्टेट्स का शुभारंभ किया गया था? तो ये भी पुराना क्वेश्चन है, फिर भी याद रख लीजिएगा, ये क्रिकेट के में, ठीक। आ, किसको people for the ethical treatment of animals PETA India के पर्सन ऑफ the year अठारह के लिए नामित किया गया था? ये भी पुराना ही क्वेश्चन है करंट अफेयर का, तो ध्यान रखिएगा सोनम कपूर को। विशेष ओलंपिक विश्व खेल 2019 का आदर्श वाक्य क्या था? मुझे जीतने दें, लेकिन अगर मैं जीत नहीं सकता तो मुझे इस प्रयास में बहादुर बनने दो। वैश्विक व्यापार शिखर सम्मेलन 2019 किस शहर में आयोजित किया गया था? तो ध्यान रखिएगा नई दिल्ली में। अभी जो करंट अफेयर भी आ रहे हैं वो भी 2022 के और 2023 के स्टार्टिंग के और 2022 के पूरे छः महीने करंट अफेयर आ रहे हैं आपके, जैसे कि अभी जो जो नए नए इवेंट्स हुए हैं वर्ल्ड लेवल पे वो पूछे जा रहे हैं, तो उसको आप लोग एक बार ज़रूर देख लीजिएगा।
वर्ष 1912 में बंगाल प्रेसिडेंसी से बिहार के अलग होने के उपलक्ष्य में किस दिनांक को संपूर्ण राज्य में बिहार दिवस मनाया जाता है? बिहार दिवस जो है कब मनाया जाता है? 21 दिसंबर को, 21 जनवरी को, या 22 फरवरी को, या 22 मार्च को? तो ये मनाया जाता है, बिहार डे कहते हैं हर साल। तो 22 मार्च को हर साल जो है बिहार डे यानी बिहार दिवस जो है वो मनाया जाता है, ये चीज़ ध्यान रखिएगा। 1912 में ये अलग हुआ ही था बिहार प्रेसिडेंसी बंगाल प्रेसिडेंसी से। राजस्थान के किस जिले में, किस किले में जयमल और कल्ला सूरवीरों के सम्मान में छतरियां बनाई गई थी, जिन्होंने वर्ष उन्नीस उन्नीस पंद्रह सौ अड़सठ में सम्राट अकबर की घेराबंदी में अपने प्राण त्याग दिए थे? बताइए। कुंभलगढ़ किला में, आमेर किला में, या चित्तौड़गढ़ किला में, या रणथंभौर किला में? तो ये चित्तौड़गढ़ किला में, कहाँ पर? चित्तौड़गढ़ किला में अपने प्राण जो है त्याग दिए थे। <clears throat> 1567 से लेकर के 1568 के बीच में ही ये घेराबंदी की गई थी और मुगल सेना ने जो है आपके राजपूत जो थे उनको हराया भी था और प्लस उनकी हत्या भी की थी। चलिए नेक्स्ट आइए। मूर्ति भी खैर लगवाई गई थी इनकी, क्या नाम है, जयमल और पत्ता की, क्यों कल्ला की, क्योंकि इसकी इन लोग की बहादुरी को स्वीकार करके इन लोग का जो प्रतिमा है वो लगाया गया था मुख्य दरवाजे पर। भगवान राम पर केंद्रित भक्ति आंदोलन के अग्रदूत कौन थे? भगवान राम पर केंद्रित भक्ति आंदोलन के अग्रदूत कौन थे? ये सभी पता होगा सभी को, बताइए फटाफट। बिल्कुल, रामदेव, नामदेव या रामानंद या जयदेव या विवेकानंद। बिल्कुल बिल्कुल सही, रामानंद जो हैं आपके ये भक्ति आंदोलन के अग्रदूत थे। भगवान राम पर केंद्रित जो भक्ति आंदोलन थी चौदहवीं सदी में, ठीक है, और ये चौदहवीं सदी के वैष्णव भक्ति के कवि थे। कौन? रामानंद, वैष्णव भक्ति के कवि संत थे, ये ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट आइए, 2021 की जनगणना के अनुसार सर्वाधिक जनसंख्या वाला जिला कौन सा है? 2011 की जनगणना के अनुसार सर्वाधिक जनसंख्या वाला राज्य जो है वो कौन सा है? तो अभी 2011, अभी अगला जनगणना तो आया नहीं है, तो 2011 की जनगणना को कंटिन्यू किया जाएगा। ध्यान रखिएगा उत्तर प्रदेश सब जानते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट आइए। अच्छा, उत्तर प्रदेश के बाद कौन आता है? तो उत्तर प्रदेश ध्यान रखिएगा महाराष्ट्र आता है, बिहार आता है, पश्चिम बंगाल आता है, मध्य प्रदेश आता है। कई लोग क्या करते हैं उत्तर प्रदेश के बाद बिहार लगा देते हैं, तो गलत है। बिहार के बाद महाराष्ट्र है, फिर उत्तर प्रदेश के बाद महाराष्ट्र है, फिर बिहार है। धातु ऑक्साइड का स्वरूप कैसा होता है? अम्लीय होता है, कार्बनिक होता है, सामान्य होता है या तटस्थ होता है? बताइए। तो ये होता है सामान्य। धातु ऑक्साइड का स्वरूप क्या होता है? सामान्य होता है। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट आइए।
और ये भी ध्यान रखिएगा जो धातु ऑक्साइड होते हैं, अगर वो प्रकृति में उनकी देखा जाए तो वो क्षारीय होते हैं, क्योंकि इसमें नमक और पानी बनाने के लिए क्या होता है, तनु अम्ल के साथ प्रतिक्रिया ये करते हैं, इसलिए ये प्रकृति में क्षारीय होते हैं। चलिए नेक्स्ट आइए। जात और सवार निम्नलिखित में से किस प्रशासनिक प्रणाली से संबंधित है? ये भी क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, इस तरह के सवाल आ, कोई भी हो प्रशासनिक प्रणाली से संबंधित है, ये कई बार आ चुके हैं प्रश्न। जात और सवार निम्नलिखित में से किस प्रशासनिक प्रणाली से संबंधित हैं, बताइए। तो आप सभी जानते हैं अकबर ने जो है मनसबदारी प्रणाली स्टार्ट की थी, उसी में आपका जात और सवात पद की शुरुआत भी इन्होंने की थी। जात का अर्थ क्या है? ओहदा, मतलब घुड़सवार का ओहदा क्या है उसमें, ठीक है। इस तरह से निश्चित मतलब वो जो एक होता है सवार, सवार क्या होता है, सवार में क्या होता है कि कितनी जनसंख्या में आप जो है मनसबदार अपने पास रख सकते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ सवार में आ जाएगा, तो आपका जो है मनसबदारी प्रणाली से ये रिलेटेड है। चलिए नेक्स्ट आइए। यदि भारत के राष्ट्रपति त्यागपत्र देना चाहते हैं तो अपना त्यागपत्र किसे देंगे? बिल्कुल सही जवाब है आपका, बिल्कुल किसको? उपराष्ट्रपति को देंगे, मुख्य न्यायाधीश को नहीं, उपराष्ट्रपति को देंगे अपना त्यागपत्र। अगर उपराष्ट्रपति अपना त्यागपत्र देना चाहते हैं तो किसको देंगे? राष्ट्रपति को देंगे, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। दोनों एक साथ देना चाह रहे हैं तो मुख्य न्यायाधीश को देंगे। विवेकानंद रॉक मेमोरियल कहाँ स्थित है? विवेकानंद रॉक मेमोरियल जो है वो कहाँ स्थित है? अंडमान में, श्रीनगर में, कन्याकुमारी में या लद्दाख में? तो ये जो रॉक मेमोरियल है ये तमिलनाडु के कन्याकुमारी में स्थित है और ये स्वामी विवेकानंद जी के सम्मान में इसका निर्माण किया गया था। कब? 1970 में। 1970 में स्वामी विवेकानंद जी के सम्मान में इसका निर्माण किया गया था, विवेकानंद जी के, ये ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट आइए, सुनामी किसके कारण होता है? पानी के नीचे ज्वालामुखी गतिविधि के कारण होता है, या निम्न वायुमंडलीय दबाव के कारण होता है, या भूमिगत चट्टानों का अचानक टूटने पर होता है, या तेज हवाओं द्वारा पानी को तट पर फेंकने से होता है? बताइए। बिल्कुल सही, पानी के नीचे ज्वालामुखी गतिविधियां होती हैं, उसी के कारण जो है आपका सुनामी आने की संभावना रहती है। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट आइए। भारत में प्रथम मुगल सम्राट कौन था? ये तो बहुत ही सिंपल आंसर है। भारत में प्रथम मुगल स, स, जो सम्राट था वो कौन था? शाहजहां, हुमायूं या बाबर या अकबर? तो ध्यान रखिएगा जो मुगल वंश का संस्थापक माना जाता है भारत में, ठीक है, वो माना जाता है बाबर को। किसको? बाबर को माना जाता है भारत में मुगल वंश के संस्थापक के रूप में, ठीक। क्योंकि ये जो आपका बाबर था, ये जो उज्बेकिस्तान में सम्राट तैमूर थे उनका ये प्रत्यक्ष वंशज था। और इसने 1526 में कब? 1526 में किसको हराया था? इब्राहिम लोदी को हराया था। इब्राहिम लोदी को हराया था किसमें? किसके युद्ध में? पानीपत की प्रथम युद्ध तो आप सभी जानते हैं। पानीपत का प्रथम युद्ध में इब्राहिम लोदी को हरा करके जो है मुगल साम्राज्य की स्थापना इसने बाबर ने की थी। ये छोड़ दीजिए, दो हज़ार उन्नीस का है।
ये भी 2019 का है। मार्बल कैंसर क्या है? मार्बल कैंसर जो है क्या है? मार्बल कैंसर मार्बल की खानों के कारण पशुओं में रोग, या मार्बल की खानों के कारण मृदा अपरदन, या खानों में काम करने के कारण मानवों को होने वाले कैंसर, या अम्लीय वर्षा के कारण मार्बल का क्षरण। क्या आंसर है इसका बताइए फटाफट। बिल्कुल, मार, जो मार्बल कैंसर है वो अम्लीय वर्षा के कारण मार्बल का मार्बल का जो क्षरण होता है, जो डीके होता है, है ना, उसी को हम क्या कहते हैं? उसी को हम मार्बल कैंसर कहते हैं। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट आइए। निम्नलिखित में से कौन सी गैस रक्त में ऑक्सीजन ले जाने की क्षमता को कम करती है? कौन सी गैस रक्त में ऑक्सीजन ले जाने की क्षमता को कम करती है? Nitric oxide, carbon dioxide, carbon monoxide, तो नाइट्रस ऑक्साइड। सभी जानते हैं कि जो सीओ है, कार्बन मोनोऑक्साइड, ये ऑक्सीजन ले जाने की क्षमता को रक्त में ये कम करता है। ठीक है, क्योंकि क्या होता है कि ये जो आपका कार्बन मोनोऑक्साइड है, इसमें क्या होता है, ऑक्सीजन की तुलना में हीमोग्लोबिन के प्रति अधिक जो है घनिष्ठता होती है, इसलिए ये हीमोग्लोबिन ऑक्सीजन के प्रसार के लिए ये जिम्मेदार होता है। नेक्स्ट आइए, कार्बन मोनोऑक्साइड। जनगणना 2011 के अनुसार भारत का कौन सा शहर सबसे कम आबादी वाला है? कपूरथला, दतिया, नागदा या बांसवाड़ा? तो ध्यान दीजिएगा, ये है आपका कपूरथला। कौन है? कपूरथला जो है आपका सबसे कम शहर जो है सबसे कम आबादी वाला है। क्लियर है? और यह है किस कहाँ का शहर? ये पंजाब का शहर है। ठीक है, अट्ठानवे हज़ार के आसपास इसकी आबादी है। अभी फिलहाल तो अभी 2021-22 के अनुसार तो ये काफ़ी बढ़ गया होगा। चलिए नेक्स्ट आइए, नेक्स्ट आइए। पक्षियों द्वारा परागण परागण की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? पक्षियों द्वारा परागण की क्रिया को क्या कहा जाता है? एनीमोफिली या एंटोमोफिली या ऑटोगैमी या ऑर्निथोफिली? बिल्कुल सही, इसको कहा जाता है ऑर्निथोफिली। इसी में जो है पक्षियों द्वारा फूलों के पौधों के परागण के संबंधित अध्ययन इसमें किया जाता है, तो ध्यान रखिएगा ऑर्निथोफिली जो है इसे कहते हैं। रामपंथ के अग्रणी ज्योतिष स्तंभ संत कवि थे जिन्होंने रामचरितमानस नामक कविता लिखी थी। बताइए, बिल्कुल सिंपल है, रामचरितमानस किसने लिखा था आपके? तो तुलसीदास जी ने लिखा था। किसने? तुलसीदास जी ने कविता लिखी थी। सोलहवीं सदी के आसपास इन्होंने जो है रचना की थी। ठीक है, रामचरितमानस का शाब्दिक अर्थ कभी कभी पूछ देता है, क्वेश्चन में कई बार आ चुका है, तो ध्यान रखिएगा। राम के कर्मों की झील, ये रामचरितमानस का जो शाब्दिक अर्थ पूछा जाता है वो क्या है? राम के कर्मों का झील। नेक्स्ट आइए, पच्चीस क्वेश्चन हमारे कंप्लीट हो गए, अब पच्चीस नेक्स्ट पच्चीस करते हैं। ब्राजील के भौतिक विज्ञानी और खगोल शास्त्री इसको विज्ञान और आध्यात्मिक आध्यात्मिकता के सम्मिश्रण के कार्य के लिए, ये 2019 का है, ये 2019 का है। लोकसभा में नामित सदस्यों की अधिकतम संख्या कितनी होती है? लोकसभा में नामित सदस्यों की अधिकतम संख्या कितनी होती है? चार होती है, तीन होती है, एक होती है या दो होती है? बताइए फटाफट। बिल्कुल सही, नामित जो संख्या है वो कितनी होती है? दो होती है। लोकसभा में नामित सदस्यों की अधिकतम संख्या कितनी हो सकती है? दो हो सकती है। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट आइए।
एंग्लो इंडियन तो हटा दिया गया ना, ये ध्यान रखिएगा। सिखों के लेकिन अभी वो अप्लाई में नहीं आएगा क्योंकि वो अगले सत्र में देखा जाएगा। सिखों के दस गुरुओं में से पांचवें गुरु कौन थे? सिखों के दस गुरुओं में से पांचवें गुरु कौन थे? अंगद जी थे या रामदास जी थे, अर्जुन देव थे, अर्जुन देव जी थे या गुरु गोविंद जी थे? तो पांचवें गुरु अपने अर्जुन देव जी थे। कौन है? गुरु अर्जुन देव जी जो थे वो सिखों के पांचवें गुरु थे, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। और इन्होंने ही जो है आदि ग्रंथ जो है आधिकारिक संग्रहण किया था ग्रंथों का, सिख ग्रंथ जो थे उनका आधिकारिक संग्रह संग्रह करके आदि ग्रंथ की रचना की थी। किसकी? आदि ग्रंथ रचना नहीं कह सकते हो आप, संग्रह कह सकते हो, ठीक है, संकलन किया था इन्होंने और इसी को गुरु ग्रंथ साहिब साहिब में विस्तार भी किया गया था। चलिए नेक्स्ट आइए। कृष्णा नदी के अलमट्टी बांध किन राज्यों के बीच विवाद का विषय था? कृष्णा नदी पर अलमट्टी बांध जो है किन राज्यों के बीच विवाद का विषय था? तो ये था आपके कर्नाटक और आंध्र प्रदेश। किसके बीच? कर्नाटक और आंध्र प्रदेश के बीच ये विवाद का विषय था। चलिए नेक्स्ट आइए, ज्यादा इसमें जानने की जरूरत नहीं है। और कुतुब मीनार का नाम सूफी संत के किस आप सभी जानते हैं कि कुतुबुद्दीन ऐबक द्वारा जो है कुतुब मीनार बनवाया गया था, लेकिन कुतुबुद्दीन ऐबक के नाम पर यह नहीं रखा गया था कुतुब मीनार का नाम, ठीक है। कई लोग कंफ्यूज हो जाते हैं, तो ये ध्यान रखिएगा जो कुतुबुद्दीन ऐबक के गुरु कह लीजिए तो वो थे आपके ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी। कौन थे? ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी, इनके नाम पर ही रखा गया था। एक प्रकार के ये सूफी संत थे। कौन थे? सूफी संत थे ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी, इनके नाम पर ही रखा गया था। कई लोग ये लगा के आ जाएंगे तो ये गलत है, ये सही है, ये ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट आइए, उसके बाद इल्तुतमिश ने भी इसका निर्माण कार्य कराया था, है ना। फिर से जो है फिरोज शाह तुगलक भी आया था, उसने भी इस मंजिल मंजिल बनवाए थे। शेरशाह सूरी ने भी बनवाया था। हुमायूं ने अपनी सत्ता को पुनः प्राप्त करने के लिए किस सूरी राजा को हराया था? हुमायूं ने अपनी सत्ता को पुनः प्राप्त करने के लिए किस सूरी राजा को हराया था? तो शेरशाह सूरी तो उस वक्त नहीं थे, है ना। हुमायूं से हुमायूं जो है हार के शेरशाह सूरी से भाग गया था बाहर, भारत से बाहर। उसके बाद जब आया तो तब तक शेरशाह सूरी तो थे नहीं, उनकी मृत्यु हो गई थी एक लड़ाई के दौरान। तो उस समय कौन था फिर? उस समय जो थे आपके सिकंदर सूरी थे। कौन थे? सिकंदर सूरी थे। पंद्रह सौ के आसपास, पंद्रह सौ तीस के आसपास इन्होंने जो है शासन किया था, सिंहासन पे ये बैठे थे। कौन? हुमायूं। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट आइए। अब पंद्रह सौ पचपन में इन्होंने फिर से जो है आ, सत्ता स्थापित की थी मुगल अपने साम्राज्य की, मुगल साम्राज्य की। चलिए नेक्स्ट आइए। पूर्वोत्तर भारत में स्थानांतरण कृषि को आ, किस रूप में जाना जाता है? किस रूप में भी जाना जाता है स्थानांतरित कृषि को या स्थानांतरण कृषि को? तो हर जगह, बहुत सारी जगह अलग अलग नामों से जाना जाता है। तो अगर पूर्वोत्तर भारत भारत में देखा जाए तो उसे झूम कृषि क्या कहते हैं। झूम मतलब इधर उधर घूम घाम के, स्थानांतरण भी वही मतलब होता है। तो jhum is the right answer. Clear है?
नेक्स्ट आइए, झूमिंग कह लीजिए, झूम कह लीजिए, ये सभी एक ही शब्द हैं। भारतीय वायुसेना की फ्लाइंग अधिकारी, किस फ्लाइंग अधिकारी ने किसी रूस निर्मित मिग 21 फाइटर में अपनी पहली एकल फाइटर उड़ाने वाली, उड़ान भरने वाली पहली भारतीय महिला बनकर इतिहास रच दिया है? तो ये है आपकी अवनी चतुर्वेदी, ये सभी तो जानते ही हैं आप। तीसरी शताब्दी ईसा पूर्व और बारहवीं शताब्दी ईसा के बीच, ईस्वी के बीच की अवधि से संबंधित वह स्थान है जो बौद्ध कला और वास्तुकला के उत्कृष्ट नमूने के लिए प्रसिद्ध है। तो ये है आपका सांची। कौन है? सांची स्थान है वो, जो बौद्ध कला और वास्तुकला के उत्कृष्ट नमूने के लिए ये प्रसिद्ध है। और जो यहाँ पर जो स्तूप बनाया गया है, संरचना बनाई गई है, ये मौर्य काल के दौरान बनाई गई थी। चलिए नेक्स्ट आइए। दसवीं अनुसूची के तहत लोकसभा के किसी सदस्य की अयोग्यता से संबंधित मुद्दे पर निर्णय कौन लेता है? तो प्रधानमंत्री लेते हैं, राष्ट्रपति लेते हैं, उपराष्ट्रपति, अध्यक्ष। तो सभी जानते हैं लोकसभा के अध्यक्ष लेते हैं। कौन लेते हैं? लोकसभा के अध्यक्ष ही लेंगे कि सदस्य की योग्यता कैसी है, क्या है, किस तरह से होना चाहिए, ये सभी जो है वही आपके लेंगे निर्णय। ठीक है, नेक्स्ट आइए। और भारत का जो दसवीं अनुसूची है उसे हम एंटी डिफेक्शन लॉ के रूप में भी जानते हैं, ये भी इंफॉर्मेशन ध्यान रखिएगा। 1912 में परमाणु बैटरी का आविष्कार किसने किया था? 1912 में परमाणु बैटरी का आविष्कार जो है किसने किया था, बताइए। एलेस एलेसेंड्रो वोल्टा या हेनरी मुसेली या बेंजामिन फ्रैंकलिन या लुई लुइस पाश्चर। तो इन्होंने ये किया था, हेनरी मुसेली ने परमाणु बैटरी का आविष्कार किया था और 1913 में इसकी तकनीकी की शुरुआत हो गई थी। ठीक है, चलिए नेक्स्ट आइए। ये पुराना है। अखिल भारतीय औद्योगिक उत्पादन सूचकांक की गणना के लिए आधार वित्त वर्ष क्या है? अखिल भारतीय औद्योगिक उत्पादन सूचकांक की गणना के लिए आधार वित्त वर्ष क्या है, बताइए। तो ये है 2011 से 2012, ये जो है आधार वित्त वर्ष है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट आइए। किसने उष्म गतिकी के प्रथम दो नियमों को संहिताबद्ध किया और यह निष्कर्ष निकाला कि ताप का निरपेक्ष शून्य minus two seventy three point fifteen degree centigrade है। इसके लिए उन्हें केल्विन तापमान स्केल के नामकरण के साथ सम्मानित किया गया। William Crookes, William Thomson, Louis Alvarez या रॉबर्ट हुक। बताइए फटाफट आंसर। बिल्कुल सही, कौन है? विलियम थॉम्सन है। कौन है? William Thomson. एक तरफ श्रीनगर, दूसरी तरफ कारगिल और लेह के बीच एक एक महत्वपूर्ण सड़क संपर्क है, कौन सा? मुलिंगला या सिपकिला या जोजिला या कारा टैगला, बताइए। ये है आपका जोजिला। कौन है? जोजिला है। कारगिल और लेह के बीच जो एक महत्वपूर्ण सड़क संपर्क है वो है आपका जोजिला दर्रा। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट आइए। लॉरेंज वक्र क्या दर्शाता है? ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा है और आप सभी जानते हैं क्या दर्शाता है। आय वितरण को दर्शाता है। क्या? आय वितरण को जो है लॉरेंज वक्र अपना प्रतिनिधि या दर्शाने का काम करता है।
चलिए नेक्स्ट आइए, 1905 में इसको विकसित किया गया था। एशियाई खेल जिसे एशियाड के नाम से भी जाना जाता है, प्रत्येक कितने वर्ष में आयोजित की जाने वाली एशिया भर के एथलीटों के बीच एक बहु खेलकूद प्रतियोगिता है। एशियाड जिसे कहते हैं, एशियाई खेल जिसे कहते हैं, तो चार साल में आयोजित की जाती है। 2022 में कहाँ हुआ ये? 10 से 25 सितंबर के बीच में हांगझू चीन में ये हुआ था आपका। तो चार साल इज द राइट आंसर. और 2018 वाला कहाँ हुआ था? तो जकार्ता में हुआ था, ठीक है, जकार्ता में भी हुआ था और इंडोनेशिया में भी हुआ था, दो जगह मिला के हुआ था। और 26 वाला आप सभी लोग बताइएगा। किसने अमृतसर में स्वर्ण मंदिर के नाम से विख्यात विश्व प्रसिद्ध हरमंदिर साहब का साहिब का निर्माण कराया? किसने कराया? तो ये कराया गुरु रामदास जी ने। किसने? गुरु रामदास जी ने इसका निर्माण कराया था। चलिए नेक्स्ट आइए। किस पोषक तत्व की कमी से रतौंधी का रोग होता है? सभी जानते हैं विटामिन ए की कमी से रतौंधी रोग आपका होता है। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट आइए। किसके शासनकाल में चीनी यात्री ह्वेन सांग भारत आए थे? ह्वेन सांग भारत आए थे, सभी जानते हैं। किसके शासनकाल में? हर्षवर्धन के शासनकाल में। किसमें? हर्षवर्धन के शासनकाल में आपके ह्वेन सांग जो है वो भारत आए थे। इनकी पुस्तक क्या है? सी यू की। इसी में जो है जो भी पश्चिमी देशों का रिकॉर्ड एक दूसरा नाम है और सी यू की एक दूसरा सेम नाम है दोनों का, मतलब अलग अलग है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट आइए। पृथ्वी पर एक बड़े उल्कापिंड प्रभाव के परिणाम स्वरूप डायनासोर के विलुप्त होने का सिद्धांत किसकी देन है? विल्हेम रेंटजेन या लुइस अल्वारेज या हेनरी मुसेली या विलियम क्रुक्स। तो ये आपके हैं लुइस वाल्टर, लुइस अल्वारेज। कौन है? लुइस अल्वारेज जो है इन्हीं के सिद्धांत जो है इन्हीं की देन है, ठीक है। और इन्हें जो है उन्नीस सौ अड़सठ में भौतिकी का नोबेल पुरस्कार भी इनको प्रदान किया गया था। मतलब कहने का मतलब ये है कि डायनासोर विलुप्त होने का जो मेन कारण था वो क्षुद्र ग्रह जो है उनके प्रभाव का परिणाम था, पृथ्वी पर गिरे और उन्होंने जो है पूरा नष्ट कर दिया, ऐसा सिद्धांत इनका दिया हुआ है। मीथेन गैस को पृथक करने वाला पहला व्यक्ति कौन था जिसने पाया कि हवा के साथ मिश्रित मीथेन को बिजली की चिंगारी से विस्फोट किया जा सकता है? बताइए। तो ये है एलेसेंड्रो एलेसेंड्रो वोल्टा, ठीक है। नेक्स्ट आइए, ये पुराना है, दो हज़ार उन्नीस का है। सारनाथ में स्थित, पचास क्वेश्चन कंप्लीट हो गए। सारनाथ में स्थित कौन सा स्तूप का निर्माण महान कार्य निर्माण महान मौर्य सम्राट अशोक ने किया था? यह भारत में स्थित प्रमुख बौद्ध संरचनाओं में से एक है। बताइए। धौली, धमेक या भरूत या ललितगिरी। तो ध्यान रखिएगा जो आपके धमेक हैं, क्या है? सारनाथ का जो धमेक स्तूप है, ये बौद्ध संरचनाओं, भारत की जो प्रमुख बौद्ध संरचनाएं हैं उनमें से ये एक है, ठीक है। धमेक याद रखिएगा नाम।
नेक्स्ट आइए, कौन सा तत्व एक्टिनाइड है? बताइए फटाफट, तीसरे का आंसर करिए। बिल्कुल ल्यूटेटिमिया, ल्यूटेटियम, ल्यूटेटियम जो है ये एक्टिनाइड है। नेक्स्ट आइए, अष्टक के सिद्धांत के अनुसार यदि रासायनिक तत्वों को बढ़ते हुए परमाणु भार के अनुसार व्यवस्थित किया जाता है तो एक समान भौतिक और रासायनिक गुणों वाले तत्व प्रत्येक कितने तत्वों के अंतराल पर पाए जाते हैं? ये पाए जाते हैं आपके सात तत्वों के अंतराल पर। कितने? सात तत्वों के अंतराल पर पाए जाते हैं। जिस स्थिति में सरकार का व्यय उसके राजस्व से अधिक हो जाता है उसे क्या कहा जाता है? जिस स्थिति में सरकार का जो व्यय मतलब खर्चा जो है, जो हमारे पास अब मौजूदा पैसा है उससे ज़्यादा हम खर्च कर दे रहे हैं, तो वो हम क्या कहेंगे? उसे हम बजट घाटा कहेंगे। क्या कहेंगे? बजट घाटा कहेंगे या घाटा, बजट घाटा। ये लीजिए तीसरा ऑप्शन जो हमारा बिल्कुल सही है। अब कभी क्या हो जाएगा, सरकार का राजस्व अगर व्यय से अधिक हो जाता है, मतलब सरकार का पैसा ज़्यादा आ रहा है और व्यय कम हो रहा है, तो उसको क्या कहेंगे? बजट सरप्लस यानी बजट फायदा। ठीक है, ये चीज़ ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट आइए, ये भी हटाइए। विशेष ओलंपिक खेलों का आयोजन प्रत्येक कितने वर्ष में किया जाता है? यह समावेशन की एक नई दुनिया बद, दुनिया बनाने वाला लोगों को, लोगों का वैश्विक आंदोलन है जिसमें प्रत्येक व्यक्ति को उसकी क्षमता या विकलांगता की प्रवाह किए बिना शामिल किया जाता है। बताइए फटाफट आंसर करिए। तो ये है दो वर्ष, प्रत्येक दो वर्ष में जो विशेष ओलंपिक खेलों का आयोजन करना है वो प्रत्येक दो वर्ष में आयोजित किया जाता है। दो हज़ार इक्कीस में कहाँ किया गया था? दो हज़ार इक्कीस में स्वीडन में किया जाएगा, ठीक है। और उन्नीस में अबू धाबी में, सत्रह में आपका ऑस्ट्रिया में। संसद के सदनों को बुलाने की शक्ति किसके पास है? संसद के सदनों को बुलाने की शक्ति जो है किसके पास है? देखिए जो संसद के दोनों सदनों की हम बात कर रहे हैं, राज्यसभा लोकसभा, उनको एक साथ बुलाने की जो शक्ति है वो तो हमारे राष्ट्रपति जी के पास है, लेकिन अध्यक्षता कौन करेगा? अध्यक्षता जो है अध्यक्ष जी ही करेंगे। ये ध्यान रखिए, लोकसभा के अध्यक्ष ही इसकी अध्यक्षता करेंगे। और किसके तहत करेंगे? आर्टिकल जो है आर्टिकल 85 क्लॉज 1 के तहत राष्ट्रपति को संज्ञान होता है कि वह संसद के दोनों सदनों को बैठक के साथ बुला सकता है, ठीक है, जैसा वो समझे। चलिए नेक्स्ट आइए। और ये ध्यान रखिए, एक बैठक से दूसरे बैठक के बीच की जो अवधि है वो छह महीने से अधिक नहीं होनी चाहिए, ये भी क्वेश्चन बनता है। क्रिकेट के खेल का विश्लेषण करने के लिए नए मंच, ये क्वेश्चन ऊपर आ चुका है। सुपर स्टेट्स में जिस तीन मैट्रिक्स को शामिल किया गया है, निम्नलिखित में से कौन सा शामिल नहीं है? तो यहाँ पर देखिए, ये लक इंडेक्स ये शामिल है, फोरकास्टर ये भी शामिल है, स्मार्ट स्टेट्स ये भी शामिल है, ये शामिल नहीं है, ठीक है। स्कोर इंडेक्स, इंडेक्स जो है ये शामिल नहीं है। चलिए नेक्स्ट आइए। नवाब शुजाउद्दौला ने एक बगीचे के बीच में स्थापित सफदरगंज के मकबरे का निर्माण कहाँ करवाया था? उत्तर प्रदेश में करवाया, उत्तराखंड में या दिल्ली में या बिहार में? तो दिल्ली में जो सफदरगंज का मकबरा है, ठीक है, दिल्ली में ही इसका निर्माण कराया गया था शुजाउद्दौला के द्वारा सत्रह सौ चौवन में, ठीक है, संगमरमर निर्मित ये एक मकबरा है।
और मुगल शैली में भी बनवाया गया है। नेक्स्ट आइए, किसके शासनकाल में मुगल साम्राज्य क्षेत्र के मामले में अपने चरम पर पहुंच गया था? सभी जानते हैं किसके शासनकाल में ये पहुंचा है, अकबर के शासनकाल में पहुंचा है। अकबर द ग्रेट, अकबर। लेकिन से कौन सा तत्व जो है लैंथेनाइड है? कौन सा तत्व लैंथेनाइड है? ध्यान रखिएगा, सेरियम। क्या है? सेरियम। और ये जो सेरियम है ये लैंथेनाइड श्रृंखला का दूसरा तत्व माना जाता है। कौन सा दर्रा उत्तराखंड और तिब्बत को जोड़ता है? कौन सा दर्रा जो है उत्तराखंड और तिब्बत को जोड़ता है और गंगोत्री के उत्तर में स्थित है ये? बिल्कुल बेसिक सिंपल सा आंसर बताइए, जोजिला, बारालाचला, सिपकिला या मुलिंगला? बिल्कुल सही, जो मुलिंगला है आपका, ये मुलिंगला ही जो है उत्तराखंड और तिब्बत को जोड़ने का कार्य करता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट आइए। मुलिंगला, मुलिंग दर्रा बोल लीजिए, एक ही नाम है। भारत की संसद में निम्नलिखित शामिल हैं। भारत की संसद में कौन शामिल है? लोकसभा, राज्यसभा नहीं। लोकसभा राज्यसभा के अलावा आपके राष्ट्रपति जी भी शामिल हैं। तो द्विसदनीय विधायिका है हमारी, राष्ट्रपति भी शामिल होते हैं उसमें, राष्ट्रपति, लोकसभा, राज्यसभा, ये सभी जो है ये उच्च सदन होता है, ये ध्यान रखिएगा। ये निम्न सदन होता है। राज्यसभा में राज्यों का प्रतिनिधित्व होता है, लोकसभा में लोगों के प्रतिनिधित्व काम करते हैं। ठीक है, ज्यादा शक्ति किसके पास होती है? ज्यादा शक्ति लोकसभा के पास होती है। सभी इंफॉर्मेशन इसके बारे में आप लोग को पढ़ लेना है, याद कर लेना है। चलिए नेक्स्ट आइए। मेंडलीव अपनी आवर्त सारणी में किसको सही स्थिति प्रदान नहीं कर सका? ऑक्सीजन को, कार्बन को, नाइट्रोजन को या हाइड्रोजन को? बताइए। तो हाइड्रोजन को जो है वो सही स्थिति नहीं बता सका, क्योंकि क्या होता है ये हाइड्रोजन के जो गुण हैं वो क्षार धातुओं के साथ साथ क्या है हेलोजन में मिलने जुलते हैं, मिलते जुलते हैं हेलोजन से। तो यदि परमाणु संख्या को आधार ले लें तो एक ही तत्व के समस्थानिकों को अलग अलग स्थान दिया जाएगा, तो आवर्त सारणी की समरूपता क्या करेगा, बाधित करेगा। इसलिए जो है हाइड्रोजन को सही स्थिति प्रदान नहीं किया जा सका। एक समुद्री मील किस मीट कितने मीटर के बराबर होता है? एक समुद्री मील जो है कितने मीटर के बराबर होता है? तो ध्यान रखिएगा ये होता है एक हज़ार आठ सौ बावन मीटर के। कितना? एक समुद्री मील एक हज़ार आठ सौ बावन मीटर के बराबर होता है। चलिए नेक्स्ट आइए, नेक्स्ट नेक्स्ट नेक्स्ट। हाँ, स्ट्रेट जावा द्वीप समूह और सुमात्रा को अलग करता है। कौन सा स्ट्रेट जो है जावा द्वीप समूह और सुमात्रा को अलग करता है? ये करता है सुंडा स्ट्रेट। कौन है? सुंडा स्ट्रेट जो है ये जावा द्वीप समूह और सुमात्रा को अलग करता है। लगभग 50 वर्ष शासन करने के पश्चात किसकी मृत्यु 1605 में हुई थी? उसे आगरा से बाहर सिकंदरा में दफनाया गया था। तो सभी जानते हैं अकबर की मृत्यु जो है 50 साल बाद 1605 ईस्वी में हुई थी। कौन? अकबर जी थे आपके, ठीक है, और इन्हें जो है आगरा से बाहर सिकंदरा में दफनाया गया था।
नेक्स्ट आइए, किसको वास्तुकार राजा कहा जाता है? क्योंकि इसके शासनकाल के दौरान दुनिया ने मुगल साम्राज्य कला और संस्कृति का एक अनूठा विकास देखा है। बताइए। तो ये है शाहजहां। शाहजहां को वास्तुकार का राजा कहा जाता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट आइए। क्योंकि कई सारे चीज़ें इन्होंने निर्माण कराया था ना, दिल्ली में लाल किला हो गया, जामा मस्जिद हो गया, है ना, और चाहे आगरा हो गया, आगरा का लाल किला हो गया, ये सभी जो हैं इनके शासनकाल में ही निर्मित हुई थी। इन्हीं को, इसलिए इनके शासनकाल को वास्तुकार एक संस्कृति का अनूठा विकास देखा जाता है इनके शासनकाल में। किसने मेहरुन्निसा से निकाह किया था जिसे उन्होंने नूर जहां विश्व ज्योति की उपाधि प्रदान की थी? ये जहांगीर से हुई थी 1611 ईस्वी में। कब हुई थी? 1611 ईस्वी में जहांगीर से हुई थी। लेकिन से किसने लॉ ऑफ ऑक्टेव दिया? किसने लॉ ऑफ ऑक्टेव जो है वो दिया है? तो वो दिया है न्यूलैंड्स ने। किसने? न्यूलैंड्स ने दिया है। भारतीय मूल के प्रचारक को 25 अक्टूबर 2017 को ब्रिटेन का सबसे प्रभावशाली अश्वेत व्यक्ति नामित किया गया है। पुराना क्वेश्चन है, फिर भी ध्यान दे दीजिए। जीना मिलर, ये भी पुराना है। हाँ, हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिक एसोसिएशन का गठन वर्ष अंग्रेजों में अंग्रेजों को उखाड़ फेंकने के उद्देश्य से किया गया था। कब किया गया था? 1930 में या 1922 में या 1928 या 21 में। तो Hindustan socialist Hindustan socialist republic association यानी HRA का गठन कब किया गया था? 1928 में चंद्रशेखर आजाद जी के द्वारा किया गया था। इसमें भगत सिंह भी शामिल थे, सुखदेव भी शामिल थे, है ना, इन सभी के द्वारा मिलकर किया गया था। निम्नलिखित में से पाकिस्तान का सबसे व्यस्त समुद्री बंदरगाह कौन सा है? बिजी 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 कौन सा है? कराची का बंदरगाह है। जान जानकू जीवन के उत्सव के रूप में मनाई जाने वाली किस देश की एक अनूठी सांस्कृतिक प्रथा है? तो ये है आपके नेपाल देश की। किसकी? नेपाल देश की एक अनूठी सांस्कृतिक प्रथा है जा, जानकू। रॉलेट एक्ट की प्रतिक्रिया के रूप में राष्ट्रीय अपमान दिवस के रूप में आयोजित किया गया था। किस दिन को राष्ट्रीय अपमान दिवस के रूप में आयोजित किया गया था? बताइए, सिक्स नंबर क्वेश्चन का आंसर करिए। तो 6 अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस कब? 6 अप्रैल 1919 को ही जो है ये राष्ट्रीय अपमान दिवस के रूप में मनाया जाता है। सामुदायिक नेतृत्व में योगदान के लिए रेमन मैग्सेसे पुरस्कार प्राप्त करने वाले पहले भारतीय कौन बन गए हैं? बताइए फटाफट। तो ये बन गए हैं आपके आचार्य विनोबा भावे, पहले ऐसे भारतीय हैं जिन्हें रमन रेमन मैग्सेसे पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। पृथ्वी की भूमध्य रेखा के उत्तर या दक्षिण के स्थान की कोणीय दूरी का वर्णन करने के लिए किस शब्द का उपयोग किया जाता है? तो ये किया जाता है अक्षांश का। ठीक है, अक्षांश और देशांतर आप सभी जानते हैं। लेकिन उसे कौन एक तितली के रूपांतरण में तीसरा चरण है? तीसरा चरण क्या है? वो है प्यूपा। क्या है? प्यूपा जो है तीसरा चरण आता है। चार चरण होते हैं, जैसे पहला चरण हो गया आपका अंडा, ठीक है, दूसरा चरण हो गया लार्वा, तीसरा चरण हो गया प्यूपा, चौथा चरण क्या हो गया? वयस्क। तो ये चार चरण आपके आते हैं तितली के रूपांतरण में, ठीक है। आर्थिक दृष्टि से इंटरमीडिएट गुड्स का क्या अर्थ होता है? इंटरमीडिएट मतलब मध्यवर्ती वस्तुएं, हिंदी इसका मतलब हो गया। तो अन्य वस्तुओं के उत्पादन के लिए, पुनर्विक्रय के लिए उद्योगों के बीच बेचा जाने वाला सामान जो है इंटरमीडिएट गुड्स या मध्यवर्ती वस्तु कहलाता है। मतलब एक वस्तु के जो हम कच्चे माल से लेके जो हम तैयार माल के बीच में जो भी वस्तुओं का, सामानों का हम आदान प्रदान करते हैं, वही आपके इंटरमीडिएट गुड्स कहलाते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट आइए। बांग्लादेश की संसद में अधिकतम सदस्यों की संख्या कितनी होती है? तो ये होती है आपके 350, जिसमें से 50 जो है महिलाओं के लिए आरक्षित होते हैं। नेपाल देश को कितने प्रांतों में बांटा गया है? नेपाल देश को कितने प्रांतों में बांटा गया? तो सात प्रांतों में बांटा जा, जाता है। वर्ष दो हज़ार उन्नीस का है ये। निम्नलिखित में से किस राजा को नेपाल देश का संस्थापक माना जाता है? निम्नलिखित में से किस राजा को नेपाल देश का संस्थापक माना जाता है? बताइए। तो ये माना जाता है आपके पृथ्वी नारायण शाह को। किसको? पृथ्वी नारायण शाह को नेपाल देश का क्या माना जाता है? राजा माना जाता है, संस्थापक जो है माना जाता है, ठीक है। क्लियर है, याद रहेगा। चलिए वेरी गुड, नेक्स्ट आइए। पुट शब्द का उपयोग किस खेल में किया जाता है? पुट, तो ये गोल्फ स्ट्रोक होता है पुट जो है, और ये बिल्कुल सही है, golf is the right answer. कौन सा पौधा मांसाहारी है, जो मांस खाता है, मांसाहारी, बताइए। तो ये है आपका वीनस फ्लाई ट्रैप, और वीनस फ्लाई ट्रैप को हम डायनाए मेसीपुला भी कहते हैं, ठीक है। ये संयुक्त राज्य अमेरिका के आसपास पाया जाता है वीनस फ्लाई ट्रैप। कीड़े मतलब उसमें बैठे, आपको पता होगा वो इमेज, कीड़े बैठते हैं तो ढक्कन की तरह वो बंद हो जाता है। पाकिस्तान की कौन सी जनजाति बजरी नृत्य ना, नामक पारंपरिक नृत्य करती है? बजरी, पाकिस्तानी कौन सी जनजाति है? तो ये जनजाति है आपकी पश्तून जनजाति। कौन है? पश्तून जनजाति जो है ये इस तरह बजरी नृत्य करती है। बांसुरी और ड्रम का उपयोग इसमें करते हैं हम, हम नहीं समझ रहे हैं आप। 1920 का खिलाफत आंदोलन किसके खिलाफ किए गए अन्याय के विरुद्ध एक विरोध के रूप में किया गया था? आप सबने पढ़ा होगा, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन का जो समयकाल था वो पढ़ा होगा, उसमें आपको साफ साफ पता चल रहा है कि जो ब्रिटिशर्स थे वो वहाँ पर जो है जो तत्काल जो सत्ताधारी थे उनको हटा दिया गया था। इस वजह से जो है तुर्की में वहाँ पर हटा दिया गया था। इस वजह से जो है उनके सम्मान में या उनके ब्रिटिशरों के विरोध में भारत के जो मुसलमान थे वो खिलाफत आंदोलन जो है शुरू कर चुके थे, ठीक है। जैसे बाद में गांधी जी ने भी समर्थन दिया था और अध्यक्षता भी की थी एक मीटिंग की। एक वयस्क मानव के पास कितने कैनाइन दांत होते हैं? एक वयस्क मानव के पास कितने कैनाइन जो है दांत होते हैं? तो होते हैं चार कैनाइन दांत होते हैं। कितने? चार कैनाइन दांत होते हैं।
चलिए नेक्स्ट आइए। अच्छा, केनाइन के दांत करते क्या है? चबाने का काम करते हैं, ये ध्यान रखिएगा। अटल टिंकरिंग लैब निम्नलिखित में से किस संस्था द्वारा की गई एक पहल है? तो ये है आपका नीति आयोग के द्वारा। नीति आयोग के बारे में आप सभी जानते हैं। सामान्य बैटरी में निम्नलिखित में से रसायन होते हैं, कौन सा रसायन होता है सामान्य बैटरी में? ये होता है सल्फ्यूरिक एसिड पाया जाता है इसमें। किस वर्ष में भूटान के चौथे राजा जिसमें जिग्मे सिंगे वांगचुक द्वारा सकल प्रसन्नता सूचकांक शब्द गढ़ा गया था? भूटान के चौथे राजा कौन के द्वारा किया गया था, तो कब किया गया था, किस वर्ष में किया गया था, ये पूछा गया है। तो जो सकल राष्ट्रीय खुशी है ये सिंगे वांगचुक जो है, जो ब्रिटेन के चौथे, भूटान के चौथे राजा क्या है, सिंगे वांगचुक, इनके द्वारा ही 1972 में, कब 1972 में इसकी घोषणा की गई थी। जी नेक्स्ट आइए। मिशनरीज ऑफ चैरिटी की संस्थापक मदर टेरेसा का जन्म कब हुआ था? मिशनरीज ऑफ चैरिटी की संस्थापक मदर टेरेसा जी का जन्म कब हुआ था? 26 अगस्त 1910 को इनका जन्म हुआ था। 2018 में, ये तो पुराना हो गया। 25 वाला क्वेश्चन नंबर, क्वेश्चन का आंसर करिए आप लोग। न केवल श्रीलंका की पहली महिला प्रधानमंत्री थी बल्कि दुनिया की पहली महिला प्रधानमंत्री भी थी। किसकी बात हो रही है यहाँ पर बताइए फटाफट। ये बात हो रही है आपके श्री माओ भंडारनायक जो है श्रीलंका की नहीं बल्कि दुनिया की पहली, ऐसी किसी देश की पहली प्रधानमंत्री जो बनी है महिला, वो दुनिया में ऐसा पहली बार हुआ है। ठीक है, श्रीलंका की जो पहला, पहली महिला प्रधानमंत्री बनी है वो दुनिया की पहली महिला प्रधानमंत्री है किसी देश की। So thank you so much guys, I hope you enjoy well. और मैं आपको बता दूं कि ये जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अभी हाल ही में जो 9 तारीख को जो भी first shift, first second third shift में पेपर हुआ है उसमें मैक्सिमम मैक्सिमम क्वेश्चन जो है प्रीवियस ईयर से ही आ रहे हैं और इजी लेवल क्वेश्चन आ रहा है। तो जितना हो सके आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को लगाइए, बार बार लगाइए, याद करिए, एनालिसिस करिए। यही एक मौका रह गया जिनके पास। अब आज से क्या करना, पढ़ना लिखना सब बंद, अब मॉक टेस्ट केवल सॉल्व करिए। मॉक टेस्ट कौन से? मॉक टेस्ट आपको प्रीवियस ईयर लगाने हैं, प्रीवियस ईयर के मॉक टेस्ट आपको लगाने हैं और एनालिसिस भी करना नहीं भूलना है। ठीक है, ये चीज़ ध्यान रखिएगा। तो उसको लगाते रहिए, एनालिसिस करते रहिए, जहाँ जो मैथ समझना है उसको तुरंत लगाइए, उसका रूल्स देखिए, रेगुलेशन देखिए, याद करिए उसको। इस तरह से करते रहिए, आपका बाकी काफ़ी चीज़ कवर हो जाएगा। Thank you so much, take care, bye bye.